Welcome to INEXT exam. आज है 5 November 2022 और 5 November 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने हर साल कब राजा राज चोल के जयंती मनाने की घोषणा की है? तो राजा राज चोल ये चोल वंश के सम्राट थे और इनकी जयंती अब हर साल 3 November को मनाने की घोषणा तमिलनाडु सरकार ने की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इन्होंने दक्षिण भारत में तमिलनाडु और उसके आसपास के रीजन में राज किया था। अब तमिलनाडु सरकार ने घोषणा की है, तो यह है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है। तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। अच्छा, पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु टॉप पर है। पूरे देश में खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर है। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। आदिपुरम त्योहार ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। तमिलनाडु ने अभी तमिल थाई बजथू को अपना राजकीय गीत घोषित किया था। इतना आप तमिलनाडु के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन हुआ? तो अभी उड़ीसा में बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है। आपदाओं से निपटने के लिए उड़ीसा आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया है। अभी उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को समाप्त कर दिया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन किया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? न्योलिया शाही और वेंकट रायपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने गंगा उत्सव के छठे संस्करण का उद्घाटन किया? तो केंद्रीय मंत्री जे किशन रेड्डी ने गंगा उत्सव के छठे संस्करण का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। चार नवंबर को नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री जे किशन रेड्डी ने गंगा उत्सव के छठे संस्करण का उद्घाटन किया। अच्छा, इस उत्सव का उद्देश्य क्या है? तो नदियों के महत्व का जश्न मनाना और भारतीय नदी घाटियों में नदियों के कायाकल्प के महत्व पर जागरूकता फैलाने के लिए इसे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो अभी इजराइल के नए प्रधानमंत्री बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं बेंजामिन नेतन्याहू और ये अब इजराइल के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। अच्छा, इससे पहले ये उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक इजराइल के प्रधानमंत्री रह चुके हैं और दो हज़ार नौ से दो हज़ार इक्कीस तक भी ये इजराइल के प्रधानमंत्री रहे थे और अब फिर से ये इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं। अब इजराइल, तो ये है मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इसे यरूशलेम भी कहते हैं, जरूसलम भी कहते हैं और जेरूसलम भी कहते हैं। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू सेकल। और इजराइल के अब नए प्रधानमंत्री यही बन गए हैं, बेंजामिन नेतन्याहू। अच्छा, ये नए प्रधानमंत्री बने हैं। तो अभी Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने हैं। यूके के नए प्रधानमंत्री बने हैं ऋषि सुनक। उल्फ क्रिस्टरसन ये स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए।
अब्दुल लतीफ राशिद, ये इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए। कैप्टन इब्राहिम त्रुरे, ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए। चाड के प्रधानमंत्री अल्बर्ट पाइमी फाड़के ने इस्तीफा दिया। अच्छा, जियोर्जिया मेलोनी ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। और माली की सेना ने कब कर्नल अब्दुल माइका को अपना अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पुष्पांजलि समारोह आयोजित किया है? तो अभी भारतीय सेना ने श्रीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पुष्पांजलि समारोह आयोजित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में असम और किस राज्य के राज्यपाल ने एनआईआईई व्यापार मेले का उद्घाटन किया? तो अभी असम और नागालैंड के राज्यपाल ने एनआईआईई व्यापार मेले का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है अभी असम और नागालैंड दोनों के ही राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। इन्होंने अभी एनआईआईई व्यापार मेले का उद्घाटन नागालैंड में चोमुखेड़िया में किया है। अच्छा, एनआईआईई व्यापार मेला यानी कि national integrate innovate expand trade fair. Next question है, हाल ही में किसने पहली राष्ट्रीय प्राकृतिक कृषि मिशन बैठक की अध्यक्षता की है? तो हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। इन्होंने अभी कृषि भवन में पहली राष्ट्रीय प्राकृतिक कृषि मिशन बैठक की अध्यक्षता की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया है? तो अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने अभी गुजरात के मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस पवन टरबाइन की ऊंचाई 200 मीटर है। कितना? 200 मीटर। और आपको पता है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? एक मीटर। यानी कि ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी से भी ऊंचा पवन टरबाइन स्थापित किया गया है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अभी गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। जल जीवन मिशन के तहत शत प्रतिशत घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य गुजरात बना। प्रधानमंत्री मोदी ने गांधीनगर में mission school of excellence launch किया। बारहवां डिफेंस एक्सपो गांधीनगर में शुरू हुआ।
गुजरात का मोंडेरा भारत का पहला 24 बाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गाँव घोषित हुआ है। और गुजरात के मुख्यमंत्री ने इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना की शुरुआत की। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ICC T twenty world cup इतिहास में हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो विराट कोहली। अभी ICC T twenty world cup इतिहास में हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी बने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अभी हाफ सेंचुरी की हैट्रिक लगाई है विराट कोहली ने और ऐसा विराट कोहली ने तीन आईसीसी वर्ल्ड कप में किया है। ऐसे ये पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने तीन ICC T twenty world cup में हाफ सेंचुरी की हैट्रिक लगाई है। अब क्रिकेट की बात है तो अभी क्रिकेटर सूर्य कुमार यादव दुनिया के number one T twenty international बल्लेबाज बने हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी विराट कोहली बन गए हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप में डेब्यू करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी अयान खान बने हैं और 2022 महिला एशिया कप टी ट्वेंटी का खिताब भारत ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीपीसीएल के नए एमडी एंड चेयरमैन कौन बने हैं? तो अभी बी आर कृष्ण गुप्ता बीपीसीएल के नए एमडी एंड चेयरमैन बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं बी आर कृष्ण गुप्ता यानी कि बेत्सा रामकृष्ण गुप्ता और यही अब बीपीसीएल यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए एमडी एंड चेयरमैन बने हैं। अब भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड इसकी स्थापना कब हुई? 1952 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और अब इसके एमडी एंड चेयरमैन बने हैं बी आर कृष्ण गुप्ता। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है फिक्की के नए अध्यक्ष सुब्रकांत पांडा चुने गए। भारतीय सेना ने दक्षिणी कमान के प्रमुख के रूप में अजय सिंह को नियुक्त किया। इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष ए के गोयल चुने गए और संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति के अध्यक्ष के रूप में शेफाली जुनेजा को नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडोनेशिया ने किस देश को जी ट्वेंटी धर्म मंच की अध्यक्षता सौंपी है? तो अभी इंडोनेशिया ने अपने देश भारत को जी ट्वेंटी धर्म मंच की अध्यक्षता सौंपी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अगले साल यानी कि 2023 में न्यू दिल्ली में जी ट्वेंटी धर्म मंच होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में देश के प्रथम मतदाता श्याम शरण नेगी ने मतदान किया? तो श्याम शरण नेगी ये देश के पहले मतदाता हैं और अभी इन्होंने हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए पोस्टल बैलेट से मतदान किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
ये हैं श्याम शरण नेगी। ये प्रेजेंट टाइम पे 106 साल के हैं। ये देश के पहले मतदाता हैं और अभी इन्होंने हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए मतदान किया है। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है? जयराम ठाकुर। और हिमाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? राजेंद्र अरलेकर। अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमकैंड नाम की नई योजना शुरू की। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पुलिस की सहायता के लिए सत्यनिष्ठा ऐप लॉन्च किया। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में आयोजित किया गया। हिमाचल प्रदेश में धर्म स्वतंत्रता संशोधन विधेयक 2022 पारित किया गया। मिंजर मेला ये हिमाचल प्रदेश में मनाया गया। भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार ये अभी हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुआ है। हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, थिर गंगा नेशनल पार्क है और पिन वैली नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने सबसे लंबी यात्री ट्रेन के संचालन का रिकॉर्ड बनाया? तो अभी स्विट्जरलैंड ने सबसे लंबी यात्री ट्रेन के संचालन का रिकॉर्ड बनाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। स्विट्जरलैंड में अभी 1910 मीटर लंबी यात्री ट्रेन का संचालन हुआ है। इसमें 100 कोच हैं और इसकी सीटिंग कैपेसिटी कितनी है? 4550 सीट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एएसएल के नए सीईओ कौन बने? तो एएसएल यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के नए सीईओ बने हैं विशाल कपूर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं विशाल कपूर और यही एएसएल के नए सीईओ बने। अच्छा, अभी भारत सरकार ने अरमाने गिरधर को रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया। अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में अरुण बंसल को नियुक्त किया गया। भारती दास ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है और बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार को एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया? तो अभी ए सेतु माधवन को प्रसिद्ध मलयालम पुरस्कार एजुथाचन के लिए चुना गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, एजुथाचन पुरस्कार ये केरल का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है। इसके लिए अभी ए सेतु माधवन को चुना गया। ये हैं ए सेतु माधवन, ये सेतु के नाम से प्रसिद्ध हैं। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? तो अभी गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.